असलाम अलेकुम एन वेलकम बैक टो माय चैनल विद अनादर निव इंट्रस्टिंग व्लॉग जो कि अगेन एक फैमली पिकनिक का व्लॉग है और ये मैं स्टाट करें हूँ सुबा नाश्ते से सुबा नाश्ता हम लोग ने साड़े साथ बजे किया था और यूजली हम लोग इतनी जल्दी नाश्ता नहीं करते बट हमने जाना था हमारा तकरीबन दो घंटे का सफर था और हमने डे टाइमिंग में ही उसे कंप्लीट करना था तो इसलिए हम लोग अरली उठे और जो गयरा जो मैंने साथ ले जाने के लिए रखी हैं मैं कहीं पर भी जाती हूँ जहां पर मुझे पता हो कि किन किन चीजों की जुट पढ़ सकती है तो मैं फुल तियारी के साथ जाती हूँ मैंने साथ में बच्चों के लिए एक्स्टर कपड़े भी रख लिये थे क्योंकि हम जा रहे हैं काफी डस्टी एरिया है और वहां पर पानी भी होगा तो इसलिए बच्चों के लिए साथ एक्स्ट्रा कपड़े भी रखे थे साथ में मौश्ट्राइजर भी रखा है मैंने और मुझे पते हम डेर टाइमिंग में ने कल रहे हैं तो मैंने साथ में संस्क्रीन भी रखी है तो आप भी जब कभी डेर टाइमिंग्स के में जाएं या अगर आपको पता हो तो बच्चों कपड़े साथ में एक्स्ट्रा जरूर रखा करें कि मैं और यहां पर मैं पॉलितिन बिचा कर मैं फूट्स भी रख रही थी क्योंके साथ में मैंने का सफर में फू सब रेडी हो गयते और अब तक्रीबन नो बजे का टाइम था और हम निकल रही थे अम्मी की तुरफ जाने के लिए क्लिंकि अम्मी की फैमली और मेरी फैमली हम लोग सब साथ निकल रहे थे हम लोग पहुंच गए थे अम्मी की तरफ अभी कोई भी रेडी नहीं था तो हम लोग फिर एच बिल पे चले गए कि हम लोगों ने कुछ पैसे बगरे निकल वान थे तो उतना टाइम हम लोग वहां लगा देते हैं और साथ में मैंने अपने लिए ग्रेप्स भी रख लिया थे क्योंकि मैं भी अवोइड कर रही थी कि किसी भी किसम को कोई अनहल्दी स्नैक ना लूँ वेटलोस जॉर्णी पे हूँ तो मैं इंशाला बहुत जल्द अल्ला करे जो मुझे रिसल्ट मिल जाए तो मैं आपनों के साथ भी शेयर करूँ तो सफर हमारा स्टार्ट हो चुका था और सफर सारा ही ऐसे ही था हसीन सा मौसम बहुत प्यारा था बादलों वाला मौसम था और बादल आसमान और ग्रीनरी ये सब मिलके इतना प्यारा मतला मन्जर पेश कर रहे थे कि मुझे वैसे भी अर्ली मॉर्णिंग जो सफर किया ज लगता है और जैसे जैसे हम लोग मन्जिल के करीब पहुंचते जा रहे थे यादें जो खुबसुरत से जुड़े ही थी इस मन्जिल से वो आती जा रही थी मैं इस से पहले इस जगह पर अपने इन्वेस्टि के ट्रिप के साथ आई थी जो कि आज से बहुत साल पहले की ब बाता है तो वो जब मतलब के चीजें और सामने ये एरिया जब नजर आ रहा था तो वो तमाम जो फ्लैश बैक्स मुझे आ रहे थे और उस टाइम की यादें दुबारा ताजा हो रही थी तो सफर और भी मज़े कहो गया फाइनली हम लोग अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंच गए थे हैट पंजनत जो के बहुत ही खुबसूरत जगा है एक सरजमीन पंच दरियाओं की एक ही सरजमीन है यहाँ पर मैं आपको यह भी बताते हैं कि पंजनत इसको क्यों कहा जाता है जैसे कि आपको मैं औरड़ी मेंशन कर चुकी हूं पंज का मतलब है पांच और नदे का मतलब है रिवर तो पांच दरियाओं एक ही सरजमीन पर भेहते हैं प्रफ से पानी बंद किया हुए था तो यह आपको कुछ एरिया थोड़ा सा राइ भी लग रहा है कहीं कहीं से और कहीं कहीं पर पानी भी लग रहा है तो हम एक साइड पर जहां पर पानी काम था वहां पर गयते वो भी आगे चलके मैं अपनों को बताऊंगी बड़ा डेरिंग काम था और जो एक साइड पर था पानी वो काफी जादा गहरा था और दूसरी साइड पर जहां से बंद किया हुए था वहां पर पानी इतना गहर बेदा से जा को पांच फशक्ते ौई फमके पांच दरीया के अगगा जिए निकाल्त लीज़ों आप रहा है कि कौन कौन से पांच दरिया हैं मैं भी जरा थोड़ा सा रिमाइंड कर लूँ दरिया चनाब, दरिया रावी, दरिया सचलुच, दरिया जहलम, दरिया ब्यास और ये पांचो के पांचो दरिया इसी एक सर्जमीन पर एक साथ ही बहते हैं तो अल्ला की उधरत देखें आप चलें जी आके चलके आपको नजारा दिखाते हैं ख्याल करके जाने हैं बहुत ही खतरनाक जगा है और ये देखें माशाआलला कितना मतलब खुबसूरत ये मनजर लग रहा है पत्ते देखें उपर बड़े है और ये बच्छों काम जो के हैं बस इनको जहां भी कोई एरिया मिल जाया है कहीं से भी इनको अट्रेक्शन लग रही होती है ना कि खेलने का एरिया है चाहे वो रेद की टेले हो या जो भी हो खेलना शुरू कर देती है और ये था कि रेदला बहुत था एरिया जाहर है पानी भी रेट भी मटी भी तो ये सब था तो इसलिए मैं एहतियातन बचों एकपड़े वगारे एक्स्ट्रा लेकर आई थी अब हम लोग दूसरी साइट पर आ गए थे और यहां पर पानी इस जगह से बंद किया हुआ था और यहां पर सारा पानी बहता है इस जगह पर पानी बंद किया हुआ था और कुछ एरिया जो ड्राइ था फिर हम लोग उने वहां पर जाकर देखा एरिया सेफ था मतलब इसलिहां आज थे कि आप उसके उपर चल सकते थे मटी के उपर काफी ज़्यादा सॉलिड थी लेकिन यह था कि काई बगैर भी थी तो बढ़ों की सुपर्विजन में आपने लेके जाना है बच्चों को अकेले बिलकुल ही जाने देना असद विप आपड़ स्टिक आमाना सेल्फी स्टिक पत्थर जो ड्राय वाले थे वो दूर दूर पड़े हैं और इन रास्तों में बड़े ख्याल से जाना पड़ रहा था तो पत्थर हैं और पत्थर ड्राय वाले थे वो दूर दूर पड़े वे थे तो मैंने इसलिए इस जग़ापर चैमरा यूज उसन के सीड़ीयों पर भी कम dove यूस किया मैं रहुड़ आप आत्यात में गिरी वे उँड़ाओ बड़े ख्याल न routine की थी शारल में गाया फालकि् अब हम इस जगा पर आगे थे हैं यहां पर चार पाईयां भी बीच्छी वी थी और इस तरह करके नीचे जगा भी बनाई भी थी क्योंकि जाहर है बूग भी लग रही थी घर से हमने नाश्टा भी जल्दी किया हुआ था तो हम लोग घर से कुछ भी नहीं बना कर आये थी क्योंकि आल रड़ी हमें पता था कि यहां पर मचली अराम से मिल जाती है और आप अपनी पसंद से मचली अपने हिसाब से उसका वेट करवाएं उसके बाद अपने सामने उसकी मेरिनेशन करवाएं और इसी वक्त ही मतलब बन जाती है फ्रेश इन अंकल जी ने बड़े मज़े लगा हैं सब बचों के नाम ले लेकि मतलब के वो गा रहे थे तो फिर रिजाए रहे हैं माशाला पैसे भी कमा लिए तो बस अब हम लोग फिश नजॉए करके वापसी की तरफ जा रहे थे और यहां पर मैं रिव्यू दे दूंगी कि अग पिकली फिकी रह गई थी बट यह था कि जो स्टीम फिश बनाई गई थी वो बहुत मज़ी की और बहुत ही कमाल बनी थी तो बस अब वापसी का सफ़र शुरू हो गया है और आप भी जाना चाहते हैं बचों के साथ जरूर जाएं बट बहुत ख्याल कीजिएगा बचों का और यह के मौसम भी ठीक था गर्मी थी लेकिन यह के खुला एरिया होते तो इतने जदा फील नहीं होती इसके बाद हमने एशिया कैफे पर स्टे किया रिफ्रेश्मेंट के लिए चाय के लिए थोड़ी सा ब्रेक लिया सिली जी मैं यहाँ पर व्लॉग को एंड करती हूँ आए होप आपको व्लॉग पसंद आया होगा मुझे फीड़बैक जरूर दी चीगा टेक कियर अलाफेर